Hello friends, welcome to my study fit of physical education channel. दोस्तों, जैसा कि आप Uttarakhand LT grade का एग्जाम जो है 18 अगस्त को है, जिसमें आप सबके अकॉर्डिंग न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग 50 क्वेश्चन physical education का पूछेगा, जिसमें से बहुत सारा सिलेबस दे रखा है, जितने सारे टॉपिक होते हैं physical education में सभी टॉपिक दे रखा है। तो ये जो है शारीरिक शिक्षा के इतिहास, history of physical education के पार्ट 2 है, यानी कि पार्ट 1 पार्ट 2 में ये समाप्त है। उसके बाद आपके ओलंपिक, एशियन गेम आदि से रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे, फिर anatomy, physiology, sport training and kinesiology, biomechanics and tournament, सभी से क्वेश्चंस होंगे। मैं सभी पर एक मैराथन क्लास ला ला करके पूरा कर दूंगी, जैसे कि ये शारीरिक शिक्षा के इतिहास से 2 मैराथन क्लास में आपका पूरा हो गया। उसी तरह 2 या 3 वीडियो में सभी चैप्टर को मैं ख़त्म कर दूंगी। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। ये केवल Uttarakhand LT grade के लिए नहीं है, otherwise all physical education competition exam के लिए है। तो सभी लोग चाहे UPTGT का तैयारी कर रहे हो, Mp varg 2 का तैयारी कर रहे हो, PPSC TRE 4 का तैयारी कर रहे हो, चाहे यूपी, uklt grade या upltgrade, सभी के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। तो दोस्तों चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है दोस्तों, जैसे कि ये पार्ट 2 है, पार्ट 1 में 85 क्वेश्चंस है और इसमें 72 क्वेश्चंस है दोस्तों। तो वीडियो लंबा हो जाएगा, एक एक क्वेश्चंस को आप देखते चलिएगा, धैर्य अपने अंदर लाइएगा, क्योंकि धैर्य नहीं रहेगा तो आप उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाएंगे। धैर्य ही आपको उस मुकाम तक पहुंचाता है, क्योंकि बीच में रास्ता छोड़ने वाले को मंजिल नहीं मिलती, मंजिल उसी को मिलती है जो अंतिम तक हार नहीं मानता है। तो दोस्तों चलते हैं इसी शुभ लाइन के साथ। तो क्वेश्चन 1 है, भारतीय स्कूल खेल प्राधिकरण का गठन कहाँ किया गया था? Where was the school sports authority of India formed? तो दोस्तों भारतीय स्कूल खेल प्राधिकरण यानी कि इस SGFI की बात कर रहा है। तो SGFI जो है का जो गठन हुआ था वह कर्नाटक में हुआ था। कहाँ हुआ था? कर्नाटक में हुआ था, school games federation of India. ठीक है, इसकी स्थापना 1954 में हुआ था। क्वेश्चन नंबर 2 है कि शारीरिक शिक्षा शिक्षा के बड़े क्षेत्र का वह अंग है जो बड़ी मांसपेशियों से होने वाले कार्य तथा उससे संबंधित प्रतिक्रियाओं से संबंध रखता है। यह परिभाषा किसने दी है? तो दोस्तों मैं आपको बार-बार बताई हूँ, जब शारीरिक शिक्षा के बड़े क्षेत्र की बात करें तो जे बी नेस की परिभाषा होगी, जब अभिन्न अंग की बात करें तो वहाँ पे चार्ल्स बूचर की परिभाषा होगी। यहाँ पे जे बी नेस का ये परिभाषा है।
क्वेश्चन नंबर थ्री है कि वंशानुक्रम व्यक्ति के जन्मजात विशेषताओं का संपूर्ण योग है, यह परिभाषा किसने दिया है? तो दोस्तों इस परिभाषा को दिया है बी एन झा ने। क्वेश्चन नंबर चार है, भारत में स्कूल स्वास्थ्य सेवा का प्रारंभ कब हुआ? When did school health service start in India? तो भारत में स्कूल स्वास्थ्य सेवा का जो प्रारंभ हुआ 1909 में हुआ। कब हुआ? 1909 में। दोस्तों भारत में स्कूल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम के तहत स्कूली बच्चों का पहला चिकित्सकीय परीक्षण बड़ौदा सिटी में 1909 में हुआ था। ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि पहला चिकित्सकीय परीक्षण कब हुआ, कहाँ हुआ था? बड़ौदा में 1909 में, जिसमें 5 से 17 वर्ष के स्कूली बच्चों को शामिल किया गया। वर्तमान में स्कूल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों याद रखिएगा, वर्तमान में स्कूल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम किसके अंतर्गत आता है? राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर फाइव है, उस शारीरिक विद्वान का नाम जिसमें स्वास्थ्य को चलायमान प्रक्रिया समझा और इसको परिभाषित किया कि जीवन की गुणवत्ता वह है जो किसी व्यक्ति को अच्छे से रखना और बेहतर सेवा के लिए सक्षम बनाता है। तो दोस्तों जिसमें जीवन की गुणवत्ता की बात करें और शारीरिक क्रियाकलापों की बात करें, वहाँ पे आ जाएगा जे एफ विलियम्स की परिभाषा। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी राइट होगा, जे एफ विलियम्स ने इस बात को कहा है। सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी को ध्यान से देखिएगा और लास्ट तक वीडियो देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा। मैं इतना मेहनत से आपको मैराथन क्लास ला रही हूँ। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, उन्नीस सौ सत्तावन में Lakshmibai college of physical education Gwalior ने किस प्रकार की नवीन शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रम को शुरुआत की? ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए और आंसर दीजिए। तो उन्नीस सौ सत्तावन में तीन वर्षीय शिक्षा स्नातक पाठ्यक्रम बीपीई की शुरुआत की। याद रखिएगा, Lakshmibai college of physical education ने उन्नीस सौ सत्तावन में स्थापना ग्वालियर मध्य प्रदेश में हुआ था और इसी वर्ष तीन वर्षीय शारीरिक शिक्षा स्नातक पाठ्यक्रम बीपीई की शुरुआत किया था। ठीक है, बीपीई की शुरुआत किया था। और दोस्तों उन्नीस सौ तिरसठ में Lakshmibai college of physical education दो वर्षीय मास्टर, मास्टर्स डिग्री एमपीएड की शुरुआत किया था। एंड 1980 में शारीरिक शिक्षा में एक वर्षीय एमफिल उपाधि प्रारंभ करने वाला देश का पहला राष्ट्रीय स्तर का महाविद्यालय बन गया है। याद रखिएगा 1980 में, ठीक है, 1980 में एमफिल की शुरुआत किया था। ठीक है, 1980 में एमफिल की, ठीक है।
यहाँ पे याद रखिएगा उन्नीस सौ सत्तावन में तीन वर्षीय शारीरिक शिक्षा स्नातक पाठ्यक्रम बीपीई की शुरुआत किया था Lakshmibai college of physical education ने। और उन्नीस सौ तीसरे मास्टर्स कोर्स के लिए एमपीएड की शुरुआत किया था दो वर्षीय। एंड 1980 में एक वर्षीय एमफिल उपाधि प्रारंभ प्रारंभ करने वाला देश का पहला राष्ट्रीय स्तर का महाविद्यालय बना। ये क्वेश्चन पूछ सकता है कि देश का एमफिल उपाधि प्रारंभ करने वाला पहला राष्ट्रीय स्तर का महाविद्यालय कौन है और कब शुरू किया था? तो ये Lakshmibai college of physical education है, उन्नीस सौ अस्सी में शुरू किया था। तो तीन चीज़ों को याद रखिएगा, उन्नीस सौ सत्तावन में तीन वर्षीय पाठ्यक्रम बीपीई, उन्नीस सौ तिरसठ में मास्टर्स डिग्री दो वर्ष के लिए एमपीएड, उन्नीस सौ अस्सी में एमफिल डिग्री, ठीक है, ये लक्ष्मीबाई ने शुरू किया था। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि शारीरिक शिक्षा का राष्ट्रीय योजना उन्नीस सौ छप्पन का गठन किसके द्वारा किया गया? तो दोस्तों यह किया गया शारीरिक शिक्षा एवं मनोरंजन के राष्ट्रीय सलाहकार बोर्ड के द्वारा। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितनी रीजनल समिति द्वारा national council of teacher education कार्य करता है? एनसीटीई, ठीक है, यहाँ पे NCTE, national council of teacher education यानी राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षा परिषद कितने टीचर रीजनल समिति द्वारा कार्य करता है? तो यह चार रीजनल समिति द्वारा कार्य करता है। वो है भोपाल, भुवनेश्वर, बंगलुरु एंड जयपुर में इसकी क्षेत्रीय समितियां हैं। इसकी स्थापना सत्रह अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे में किया गया था दोस्तों। इसका कार्य होता है कि भारतीय शिक्षा प्रणाली के मानक प्रक्रियाएं एवं धाराओं को स्थापना एवं निरीक्षण करना, और इसका मुख्यालय जो है नई दिल्ली में है, याद रखिएगा एनसीटीई का। क्वेश्चन नंबर नौ है, शारीरिक शिक्षा शिक्षक का विचार कहाँ से भारत में पहुंचा? दोस्तों यह इंग्लैंड से भारत में पहुंचा। क्वेश्चन नंबर दस है, निम्न में से किस स्थान पर प्राचीन ग्लेडिएटर मुकाबले आयोजित होता था? तो दोस्तों यहाँ पे अभ्यास कराया जाता था, यह रोम में होता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, सैद्धांतिक रूप से नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान क्या है? तो दोस्तों जैसे कि नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान की स्थापना सा, सात मई उन्नीस सौ इकसठ को हुआ और यह एक SAI sport authority of India का खेल का शैक्षिक केंद्र है। ठीक है, जैसे कि स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के कई सारे कार्यात्मक खंड हैं, जिसमें एक खंड आपका अकादमिक शैक्षिक खंड आता है, जिसमें से दो आते हैं आपका शैक्षिक खंड के अंतर्गत खेलों के लिए अकादमिक खंड, जिसमें N S N I S Patiala आता है, और दूसरा होता है शारीरिक शिक्षा के लिए अकादमिक खंड, जिसमें त्रिवेंद्रम में L N C P E आता है, याद रखिएगा। और जो आपका खेल का शैक्षिक केंद्र है N S N I S Patiala, जिसमें आपका प्रशिक्षक का प्रशिक्षण ले रहे शिक्षकों को एक वर्ष का डिप्लोमा कोर्स कराया जाता है, और स्पोर्ट्स कोचिंग में दो वर्ष का masters coach and sports medicine में दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्स एंड शारीरिक शिक्षा अध्यापकों के लिए छः सप्ताह के सर्टिफिकेट कोर्स और सेवारत प्रशिक्षकों के लिए पुनश्चर्या कार्यक्रम चलाया जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह है कि निम्न में से किस शहर में राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं किस शहर में राष्ट्रीय खेल प्रशिक्षण संस्थान नहीं है। तो यहाँ भी जैसे कि कलकत्ता में भी है, बंगलुरु में है, पटियाला में है, बट यहाँ पे पटना में नहीं है। जैसे कि भारतीय खेल प्राधिकरण का पूर्वी क्षेत्र कोलकाता में है, दक्षिणी केंद्र बंगलुरु में है, पश्चिमी केंद्र गांधीनगर, पश्चिमी क्षेत्र औरंगाबाद में है, नेताजी सुभाष उत्तर पूर्वी केंद्र इम्फाल, यानी सभी जगह है, बट पटिया पटना में कोई खेल प्राधिकरण संस्थान नहीं है। क्वेश्चन नंबर तेरह है, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों में क्या नया दृष्टिकोण शामिल है? तो दोस्तों ब्लूम ने शारीरिक शिक्षा में एक नया, तीन नया दृष्टिकोण शामिल किया है, संज्ञानात्मक क्षेत्र, मनोचालक क्षेत्र, प्रभावी क्षेत्र, यानी cognitive area domain, psychomotor domain and affective domain. तो यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा, उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, भारत की पहली कौन सी संस्था थी जिसने देसी शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों को आगे बढ़ाया? तो दोस्तों वह संस्था थी हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल, अमरावती, महाराष्ट्र, जिसकी स्थापना 1914 में हुआ। ठीक है, जिसमें अनंत कृष्ण वैद्य और अंबादास वैद्य ने महाराष्ट्र के अमरावती में पहला शारीरिक शिक्षा संस्थान खोला, जिसका उद्घाटन महात्मा गांधी ने किया है, ये भी याद रखिएगा। और इसी संस्थान ने 1924 में एक सप्ताह का एक प्रशिक्षण शिविर लड़के लड़कियों के लिए दिया, जिसे व्यायाम विशारद का प्रमाण पत्र दिया जाता था।
वाई एम सी ए से ही पहले यह शुरू किया गया है दोस्तों। अगर ऑप्शन में वाई एम सी ए नहीं रहेगा तो हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल ही पहला शारीरिक शिक्षा संस्थान बन पाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, इनमें से खेल प्रतिभा खोज स्कॉलरशिप योजना की एक शीर्ष संस्था कौन सी है? तो दोस्तों इसमें खेल प्रतिभा खोज स्कॉलरशिप योजना का शीर्ष संस्था है SAI, sport authority of India, जिसकी स्थापना 25 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को हुआ। पहली शैक्षिक शाखा जिसमें खेल संस्थानों के माध्यम से खेलों के लिए उच्च स्तर के शिक्षक तैयार करना है। दूसरी इसकी शाखा है जिसका कार्य देश में खेलकूद को प्रोत्साहन के लिए पुरस्कार, खिलाड़ियों को स्कॉलरशिप आदि व्यवस्था इसमें करना है। क्वेश्चन नंबर सोलह है, भारत में कोच बनने के लिए न्यूनतम अर्हता क्या है? तो दोस्तों भारत में कोच बनने के लिए न्यूनतम अर्हता जो है एन एस एन आई एस का डिप्लोमा कोर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, प्रतिभा खोज के लिए साई यानी स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया का निम्न में से कौन सी योजना कार्यक्रम नहीं है? तो दोस्तों यहाँ पे एन एस टी सी भी है, एस सैग भी है, एस पी डी ए भी है, बट यहाँ पे कौन सी कार्यक्रम नहीं है? S G F I school games federation of India नहीं है। ठीक है, एस जी एफ आई नहीं है क्योंकि एस जी एफ आई जो है एक स्वैच्छिक संगठन है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी, जिसमें उन्नीस वर्ष से कम उम्र के लड़के लड़कियां प्रतिभाग ले सकते हैं। इसके अंतर्गत राष्ट्रीय स्तर पर पंद्रह प्रतिभागियों का आयोजन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर अठारह है कि शारीरिक शिक्षा प्रत्येक नागरिक का मूल अधिकार है, यह किसमें शामिल है? Physical education is fundamental right of in every citizen, it is include in, तो किसमें इंक्लूड किया गया है यह? यूनेस्को के घोषणा पत्र में। ठीक है, यूनेस्को चार्टर यानी कि यूनेस्को के घोषणा पत्र में यह शामिल है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, कौन सी प्राचीन देश में शारीरिक शिक्षा के साथ साथ खेल ने सुनहरा युग महसूस किया? तो दोस्तों आप सब जानते हैं वह देश कौन है, वह है ग्रीस यानी कि यूनान देश। ग्रीस यानी कि यूनान देश। एथेंस में नागरिकों को ज़्यादा लोकतांत्रिक अधिकार मिले थे। सेना के लोग भी खेलों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे, परंतु वे नैतिक, सामाजिक, भौतिक और सौंदर्य विकास पर अधिक ध्यान देते थे। यूनान में खेल सबसे अधिक विकसित हुआ। इन्हीं कारणों से इस काल को स्वर्ण युग कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर बीस है, निम्न में से किसने सबसे पहले स्कूलों में आधुनिक शारीरिक शिक्षक शुरुआत करने की पहल की? दोस्तों वह योजना था नेशनल फिटनेस कॉर्प्स। कौन सा था? नेशनल फिटनेस कॉर्प्स जो है 1965 में नेशनल फिटनेस कॉर्प्स या नफ्सी की स्थापना हुई, जो प्रशिक्षित शारीरिक शिक्षा कार्मिक एवं राष्ट्रीय अनुशासन योजना को एक दूसरे के में विलय कर नेशनल फिटनेस कॉर्प्स के नाम से नई योजना को प्रारंभ किया गया। किसको किसको विलय करके? प्रशिक्षित शारीरिक शिक्षा कार्मिक एवं राष्ट्रीय अनुशासन योजना दोनों के मिला करके एक नेशनल फिटनेस कॉर्प्स के नाम से नई योजना प्रारंभ किया गया था, जिसका नाम हुआ एनएफसी ने सबसे पहले स्कूलों में आधुनिक शारीरिक शिक्षण शुरुआत करने का पहल किया, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 21 है, शारीरिक शिक्षा का प्रथम राष्ट्रीय संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the first national institute of physical education located? तो दोस्तों आप जानते हैं, अभी जस्ट मैं कुछ पहले बताई थी या पहले वीडियो में बताई थी कि जब पूछेगा कि भारत में शारीरिक शिक्षा का प्रथम महाविद्यालय कब खुला, तो 1920 में Y M C A college of physical education. जब पूछेगा कि राष्ट्रीय संस्थान कौन है भारत का प्रथम, तो वो हो जाएगा राष्ट्रीय में Gwalior Lakshmibai college of physical education. ठीक है, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ग्वालियर। कहाँ स्थित है प्रथम राष्ट्रीय संस्थान शारीरिक शिक्षा का? ग्वालियर। ठीक है, ग्वालियर याद रखिएगा। ठीक है, Lakshmibai college of physical education Gwalior, इसकी स्थापना 11 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन में मध्य प्रदेश के ग्वालियर में हुआ था। ठीक है, यह भारत में राष्ट्रीय स्तर पर प्रथम physical education महाविद्यालय है राष्ट्रीय स्तर पर। अब ऐसे पूछेगा कि भारत में प्रथम शारीरिक शिक्षा महाविद्यालय कौन है, तो Y M C A college, वो भी नहीं दिया रहेगा तो आपका ये हनुमान व्यायाम प्रसारक मंडल आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 है, अभिकथन से रिलेटेड है। अभिकथन ए है कि शारीरिक शिक्षा एक संबद्ध विज्ञान है जिसका मूल रूप से मनुष्य की गति से संबंध है। बात तो सही है, मूल रूप से मनुष्य की गति से संबंध है। तर्क आर कहता है कि शारीरिक रचना विज्ञान, शरीर विज्ञान, मानव विज्ञान, जैव रसायन, जैव भौतिकी, जैव यांत्रिकी इत्यादि शारीरिक क्रिया कार्यक्रम की दृष्टि से मनुष्य और उसकी गति को समझने में अत्यधिक योगदान करता है। ये सभी चीज़ें जो है इसको समझने में, में क्या करता है, योगदान करता है। तो आप समझ गए होंगे दोनों का दोनों राइट है। ठीक है, तो यहाँ पे ए भी राइट है, आर भी राइट है और ए का आर सही व्याख्या भी कर रहा है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या है। क्वेश्चन नंबर तेईस है, कौन से खेल फेडरेशन स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व स्थापित किए गए थे? तो यहाँ पे आपको ध्यान से पढ़ के क्वेश्चन का आंसर देना है। कौन से खेल फेडरेशन स्वतंत्रता प्राप्ति के पूर्व स्थापित किए गए थे? तो सभी का आपको अगर सन याद रहेगा तभी आप इसका सही आंसर दे पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बताएंगे कि ए जो है, ए में क्या है, इंडियन हॉकी फेडरेशन, जिसकी स्थापना 1925 में हुआ था, ठीक है, 1925, इंडियन हॉकी फेडरेशन 1925, यानी कि ए आपका हो जाएगा 1925। और बी क्या है, इंडियन पोलो एसोसिएशन, यह उन्नीस सौ बानवे, अठारह सौ बानवे, ठीक है। And India kabaddi federation of India 1950, सी हो जाएगा आपका 1950। फिर आपका डी है national rifle association of India, यह उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा, डी उन्नीस सौ इक्यावन। फिर Indian weight lifting federation, Indian weight lifting federation जो है उन्नीस सौ पैंतीस हो जाएगा, यह उन्नीस सौ पैंतीस हो जाएगा। फिर amateur athletic federation of India, ये आप जानते हैं उन्नीस सौ छियालीस में हुआ था, ठीक है, ये आपका उन्नीस सौ एफ वाला आपका उन्नीस सौ छियालीस हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं कौन कौन आपका स्वतंत्रता प्राप्ति से पूर्व स्थापित किए गए थे। तो यहाँ पे ए दिख रहा है आपका इंडियन हॉकी फेडरेशन उन्नीस सौ पच्चीस, ठीक है, and Indian weight lifting federation उन्नीस सौ पैंतीस, एंड एफ दिख रहा है amateur athletic federation of India, यानी कि ए ई एफ। उसके अलावा सब स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद है। तो इंडियन हॉकी फेडरेशन उन्नीस सौ पच्चीस, इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन उन्नीस सौ पैंतीस और amateur athletic federation of India उन्नीस सौ छियालीस। ए ई एफ आपका राइट आंसर हो जाएगा, option number D. Question number चौबीस है, कि भारत में सबसे पहले शारीरिक शिक्षा का स्नातकोत्तर कोर्स किस वर्ष में शुरू हुआ? तो इससे पहले मैं बता, बता चुकी हूँ Lakshmibai college of physical education में, जो उन्नीस सौ सत्तावन में आपका तीन वर्षीय बीपीई कोर्स शुरू किया, इस स्नातक कोर्स, और उन्नीस सौ तिरसठ में स्नातकोत्तर यानी मास्टर्स डिग्री शुरू किया। तो यहाँ पे उन्नीस सौ तिरसठ एम पी एड कोर्स शुरू किया, ठीक है, और उन्नीस सौ अस्सी में एम फिल कोर्स शुरू किया। ये तीनों चीज़ें याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, अभिकथन से रिलेटेड है। अभिकथन ए है कि विवेकानंद ने कहा, दुनिया में जितना ज्ञान प्राप्त हुआ है मस्तिष्क में ब्राह्मण का अनंत ज्ञान भरा है। बात सही है। तर्क आर है, शिक्षा मनुष्य में अंतर्निहित ज्ञान की सिद्धि है। दोनों बात सही है। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है। बस आपको ऐसे क्वेश्चंस पे देखना है कि बात सही है कि गलत। अगर सही है तो क्या आर ए की सही व्याख्या कर रहा है, अगर नहीं कर रहा है तो आपका हो जाएगा कि दोनों सही है, ए आर ए आर दोनों सही है बट आर ए की व्याख्या नहीं कर रहा है। अगर गलत है आर तो कहेंगे कि ए सही है बट आर गलत है। अगर आर सही है तो आप कहेंगे कि ए गलत है बट आर गलत है, है। इस प्रकार के इसका आंसर दिया जाता है। बस ध्यान से क्वेश्चन को पढ़ा पढ़ना होता है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, इतिहास के दौरान राजपूत राजाओं और राजकुमारों को किसका बहुत शौक हुआ करता था? तो जैसे कि दोस्तों आप जानते हैं कि ये सभी चीज़ें इतिहास के दौरान राजपूत राजाओं राजकुमारों को शिकार खेलने का बहुत शौक हुआ करता था। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, क्वेश्चन नंबर सैतालीस सत्ताईस है कि किसने कहा बाधाओं को आपको रोकना नहीं चाहिए, यदि आप एक दीवार से टकरा जाते हैं तो मुड़कर हार न माने, उसे कैसे चढ़ना है यह सोचिए, उसे अंजाम दें या उस पर विजय पाएं। यह बात किसने कहा है दोस्तों? तो इस बात को कहा है माइकल जॉर्डन। कौन कहा है? माइकल जॉर्डन। ठीक है।
क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, आराम से देखिए दोस्तों, हड़बड़ करने से या जल्दबाजी से क्वेश्चन अच्छे से समझ में नहीं आते हैं और आप गलत आंसर टिक करके आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, विशिष्ट एवं स्पष्ट स्पष्ट तरीका जिसे ध्येय को प्राप्त कर सकते हैं। ध्येय यानी कि एम यानी लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। तो what is the specific and clear way to achieve the goal. तो दोस्तों जैसा कि शारीरिक शिक्षा के इतिहास में मैंने बताया हुआ है सिद्धांत में कि किसी भी गोल को अचीव करने के लिए उससे पहले कई सारे छोटे छोटे उद्देश्य होते हैं। तो छोटे छोटे उद्देश्य को पूरा करते हुए हम उस गोल तक पहुंचते हैं। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव। जो उद्देश्य होते हैं छोटे छोटे उद्देश्य को रास्ते में प्राप्त करते हुए, अचीव करते हुए हम उस ध्येय यानी कि गोल तक पहुंचते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, शारीरिक शिक्षा मूलतः एक है। क्या है दोस्तों? Physical education is basically क्या है? तो शारीरिक शिक्षा मूलतः क्या है दोस्तों? शारीरिक शिक्षा मूलतः जीव विज्ञान संबंधी आवश्यकता है। क्या है? जीव विज्ञान संबंधी आवश्यकता है। शारीरिक शिक्षा को एक विज्ञान कहा जा सकता है जो जीव विज्ञान की मूलतः विशेषताएं वे हैं जो शरीर के सभी तंत्रों का अध्ययन करता है और यह जीव विज्ञान से संबंधित आवश्यकता को माना जाता है। जैसे कि यहाँ पे फिजियोलॉजी, एनाटॉमी के बेस पर सभी अंगों का अध्ययन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर तीस है कि शारीरिक शिक्षा के सिद्धांत निम्न में से किस पर ज़्यादा आधारित हैं? The principle of physical education are mostly based on which of the following. तो दोस्तों यह ज़्यादा किस पर आधारित हैं? तो यह आधारित है प्रक्रिया से संबंधित वैज्ञानिक नियम से, यानी space scientific law related to process. तो प्रक्रिया से संबंधित वैज्ञानिक नियम से ज़्यादा आधारित है शारीरिक शिक्षा के सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि शारीरिक शिक्षा व्यक्ति की शारीरिक क्रियाओं का जोड़ है जो परिणाम के आधार पर चयनित एवं संचालित की जाती है। तो जहाँ भी शारीरिक क्रियाओं का बात आए और जीवन को सही ढंग से जीने की बात आए, गुणवत्ता की बात आए, वहाँ परिभाषा होगी जे बी जे एफ विलियम्स की। ठीक है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है दोस्तों कि शारीरिक शिक्षा के आधारभूतों को शक्ति प्रदान करते हैं। तो शारीरिक शिक्षा के आधारभूतों को शक्ति कौन प्रदान करते हैं दोस्तों? तो वैज्ञानिक तथ्य कौन प्रदान करते हैं? वैज्ञानिक तथ्य प्रदान करते हैं।
शारीरिक शिक्षा के मूलभूत सिद्धांत वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित है, जैसे अलग अलग खेल में पटुता के लिए खिलाड़ी की रुचि, शारीरिक संरचना के अनुसार उनकी मांसपेशियों का व्यायाम किया जाना, सब साइंटिफिक के रूप में रहता है। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है कि खेल माना जाता है, स्पोर्ट्स is considered as. तो दोस्तों यह एक निरुद्देश्य कार्य के रूप में माना जाता है। अक्सर खेल एक ऐसी क्रिया है जो बिना किसी बाह्य दबाव के की जाती है। यह क्रिया रचनात्मक, जन्मजात, आत्मप्रेरित, स्वतंत्र, आनंददायक, स्फूर्तिदायक तथा निरुद्देश्य होती है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है दोस्तों, अभिकथन से रिलेटेड है कि शारीरिक शिक्षा एक ऐच्छिक विषय है। सही बात है, यह एक क्या है, ऐच्छिक विषय है। एंड आर है, शारीरिक शिक्षा विषय में अन्य संबद्ध विषयों से सिद्धांत लिए जाते हैं, जैसे कि जीव विज्ञान से, कहीं भौतिक विज्ञान जैसे बायोमैकेनिक्स के रूप में सभी सिद्धांत लिए जाते हैं। तो यहाँ पे ए और आर दोनों सही है तथा आर ए की सही व्याख्या है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है दोस्तों, यहाँ पे आपको मिलान करना है। तो यहाँ पे आपको मिलान करना है, देखना है एन एस एन I S क्या है दोस्तों। N S N I S जो है कहाँ पे है, सात मई उन्नीस सौ इकसठ में Netaji Subhash national institute of sports की स्थापना किया गया ये पटियाला में। तो क्या हो जाएगा, ए का टू हो जाएगा। ए का टू किसमें दिया है, सी में दिया है। And SAI sport authority of India पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ चौरासी को इसका स्थापना हुआ। इसका कहाँ पे मुख्यालय है, दिल्ली में। बी का थ्री, बी का क्या हो जाएगा, थ्री। वाई एम सी ए उन्नीस सौ बीस में एच सी बक ने किया था चेन्नई मद्रास में, तो सी का one. L N I P E national Lakshmibai national institute of physical education Gwalior Madhya Pradesh में उन्नीस सौ सत्तावन में, तो डी का फोर। इस प्रकार राइट आंसर आपका हो जाएगा option number C. Question number छत्तीस है कि एथलीट शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी। तो एथलीट शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई थी दोस्तों, आप जानते ही हैं सब कुछ की शुरुआत जो है वह हुआ है यूनान यानी रो ग्रीस में। तो यहाँ पे यूनान और ग्रीस नहीं दिया है, तो एथेंस कहाँ है, यूनान में ही है। यहाँ पे एथेंस आपका राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, जैसे दौड़, कूद एवं फेंक जैसे खेलों की रोमांचकता एवं लोकप्रियता के कारण ही विश्व स्पोर्ट्स मंच पर एथलेटिक्स को खेलों की रानी, क्वीन ऑफ द स्पोर्ट्स कहा जाता है। इसे यूनानी भाषा में एथलोस शब्द से लिया गया है, जिसका अर्थ है प्रतियोगिता। इसमें दौड़, कूद एवं फेंक आदि जैसी स्पर्धाएं सम्मिलित हैं। भारत में एथलीट का तात्पर्य ऐसे खिलाड़ियों से है जो दौड़, कूद एवं फेंक जैसी स्पर्धाओं में भाग लेते हैं, जबकि यूरोप एवं अमेरिका में किसी भी खेल में भाग लेने वाले खिलाड़ी को एथलीट कहा जाता है। याद रखिएगा। जस्ट क्वेश्चन आ गया इसी पर दोस्तों कि एथलीट शब्द का क्या अर्थ है। अभी जस्ट मैं आपको बताई थी कि प्रतिस्पर्धा होता है, प्रतिस्पर्धी होता है। ठीक है, एथलीट शब्द की उत्पत्ति यूनानी भाषा के यानी ग्रीक भाषा के एथलोस शब्द से हुआ है, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है पुरस्कार का महत्वाकांक्षी या प्रतियोगिता, दोनों होता है। और एथलान का अर्थ पुरस्कार होता है। इस प्रकार पुरस्कार प्रतियोगिता में भाग लेने वालों को एथलीट या प्रतिस्पर्धी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, शारीरिक शिक्षा के उद्देश्यों को नया दृष्टिकोण है। तो दोस्तों नया दृष्टिकोण दिया है इस तीनों को, कॉग्निटिव, इफेक्टिव, साइकोमोटर को ब्लूम ने। तो कॉग्निटिव यानी कि आपका संज्ञानात्मक effect, psychomotor and affective domain, इन तीनों को दिया है ब्लूम ने। उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, शारीरिक शिक्षा की व्यावसायिक तैयारी की देखरेख करने वाली संस्था है। Which body oversees the professional preparation of physical education. तो दोस्तों जो आपका शारीरिक शिक्षा की व्यावसायिक तैयारी की देखरेख करने वाली संस्था है, उस संस्था का नाम है एनसीटीई। क्या नाम है? एनसीटीई। मोस्ट इंपॉर्टेंट एक क्वेश्चन है, बार बार पूछ लिया जाता है। एनसीटीई, जिसका स्थापना 17 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को हुआ था। राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद यानी कि national council of teacher education इसका फुल फॉर्म है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, वाईएमसीए कॉलेज मद्रास का मुख्य उद्देश्य क्या है? जैसा कि जानते हैं YMCA college of physical education की सबसे पहले स्थापना 6 जून 1844 को जॉर्ज विलियम ने किया था इंग्लैंड में। उसके बाद उन्नीस सौ तिरासी में अमेरिका में, फिर 1920 में आपका अठारह सौ तिरासी में अमेरिका में, फिर 1920 में कहाँ पे हुआ? भारत में, चेन्नई मद्रास में। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? इसका मुख्य उद्देश्य है शारीरिक शिक्षा को बढ़ावा देना, शारीरिक शिक्षा को बढ़ावा देना।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस है कि शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण युग किसे कहते हैं? Golden age of physical education is called. तो जैसा कि आप जानते हैं उत्तर एथेंस काल को शारीरिक शिक्षा का स्वर्ण युग कहा जाता है, उत्तर एथेंस काल को। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत कब हुई? तो भारतीय शिक्षा आयोग की शुरुआत उन्नीस सौ अठारह सौ बयासी में हुआ। कब हुआ? अठारह सौ बयासी में। लॉर्ड रिपन ने सन अठारह सौ बयासी में भारतीय शिक्षा आयोग, हंटर शिक्षा आयोग को बनाया था, याद रखिएगा। विलियम विल्सन हंटर इसके अध्यक्ष थे और अठारह सौ बयासी में भारतीय शिक्षा आयोग ने शारीरिक शिक्षा को मान्यता दी। ए पॉइंट भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है कि शारीरिक शिक्षा की जरूरत है, तो इसकी जरूरत किस लिए है? शारीरिक विकास के लिए, मानसिक विकास के लिए, संवेगात्मक विकास के लिए। इन सभी चीज़ों के लिए शारीरिक शिक्षा की क्या है जरूरत है। तो शारीरिक शिक्षा की जरूरत हमारे शारीरिक विकास, संवेगात्मक विकास, चारित्रिक विकास, मानसिक शांति के लिए, लोकतांत्रिक मूल्य के लिए, अंतर्राष्ट्रीय मेल मिलाप के लिए, मानसिक विकास के लिए, सर्वांगीण विकास के लिए, सांस्कृतिक विकास के लिए, राष्ट्रीय एकता के लिए, इन सभी के लिए जरूरत है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, शरीर के द्वारा शरीर के लिए की गई क्रिया शारीरिक शिक्षा है, यह परिभाषा किसने दी है? दोस्तों यह फेमस परिभाषा है, शरीर के द्वारा शरीर के लिए की गई क्रिया शारीरिक शिक्षा है, यह परिभाषा दिया है जे पी थॉमस ने। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, शारीरिक शिक्षा की भ्रांतियां हैं। तो दोस्तों शारीरिक सौष्ठव, शारीरिक प्रशिक्षण, अनुशासनहीनता पैदा करना, ये सभी एक शारीरिक शिक्षा की भ्रांतियां हैं। लोग, साधारण लोग यही समझ लेते हैं, जबकि शारीरिक शिक्षा क्या है? शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक सभी प्रकार से व्यक्ति का संपूर्ण विकास करता है। जबकि भ्रांतियां फैली हुई हैं कि एक शारीरिक सौष्ठव है, शारीरिक प्रशिक्षण है, अनुशासनहीनता पैदा करता है। ठीक है। क्वेश्चन नंबर छियालीस है कि शारीरिक शिक्षा और शिक्षा का साझा लक्ष्य कौन सा है? Which of the common aim of physical education and education. तो दोस्तों जैसे कि जानते हैं जो शिक्षा है वो मानसिक विकास करता है और शारीरिक शिक्षा शारीरिक और मानसिक दोनों विकास करता है। तो दोनों का साझा लक्ष्य क्या है? मानसिक विकास।
ठीक है, दोनों का साझा लक्ष्य क्या है? मानसिक विकास। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है कि शारीरिक शिक्षा का गलत धारणा क्या है? The misconception about physical education is that. तो दोस्तों गलत धारणा क्या है कि लोग सोचते हैं कि व्यायाम करना ही शारीरिक शिक्षा है, यानी व्यायाम ही शारीरिक शिक्षा है, यही लोगों के मन में गलत धारणा है। जबकि शारीरिक शिक्षा क्या है? शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक आध्यात्मिक सभी प्रकार के विकास करता है। और लोगों के मन में गलत धारणा है कि व्यायाम ही शारीरिक शिक्षा है। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है कि शारीरिक स्वास्थ्य महत्वपूर्ण है क्योंकि, क्यों महत्वपूर्ण है शारीरिक स्वास्थ्य? क्या ये सकारात्मक सोच के लिए सहायक है, भाईचारा बढ़ाने में सहायक है, अमीर जीवन बिताने में सहायक है? तो थोड़ा थोड़ा सब इसमें राइट है, बट सबसे ज़्यादा राइट है यह गुणात्मक जीवन बिताने के लिए सहायक है। The help in leading the quality life, ठीक है, यह गुणात्मक जीवन बिताने के लिए सहायक है। जैसे कि स्वास्थ्य शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक और सामाजिक तौर पर भला होने या ऐसा महसूस करने की अवस्था है जो स्वास्थ्य जीवन जिंदगी की वह गुणवत्ता है जो किसी व्यक्ति को जिंदगी का लुत्फ आनंद लेने और बेहतरीन काम करने के योग्य बनाती है, अर्थात यह गुणात्मक जीवन जीने की सहायक है, गुणात्मक जीवन जीने में सहायक है। इस बात को कहे हैं जे एफ विलियम्स ने। क्वेश्चन नंबर उनचास है, प्राचीन ग्रीस में तीरंदाजी शिक्षक जाने जाते थे। तो दोस्तों प्राचीन ग्रीस में जो तीरंदाजी शिक्षक होते थे वह किस रूप में जाने जाते थे? तीरंदाजी शिक्षक को हम बोलते थे टैक्सोटोज। क्या बोलते थे? टैक्सोटोज। धनुर्विद्या सिखाने वाले अध्यापक को टैक्सोटोज बोला जाता था, ठीक है। और प्राचीन ग्रीस में, यानी कि यहाँ पे पूर्व एथेंस काल की बात हो रहा है, जिसमें धनुर्विद्या सिखाने वाले यानी कि तीरंदाजी शिक्षक को टैक्सोटोज बोला जाता था। भाला जेवलिन का प्रयोग करने वाले अध्यापक को एकोनाटिस्टिस बोला जाता था। कुश्ती तथा मुक्केबाजी के मिश्रित खेल को पैनक्रेशन बोला जाता था। बॉल का प्रयोग करके शिक्षा देने वाले अध्यापक को स्फेरिस्टिस बोला जाता था। संगीत संबंधी विद्यालय को डिरास्केलियम बोला जाता था। यहाँ पे व्यायामशाला होता था उसको पैलेस्ट्रा बोला जाता था, जिसमें कुश्ती, मुक्केबाजी, जिम्नास्टिक दिखाई जाती थी। और पैलेस्ट्रा में सारे शिक्षक जो होते थे उसको पैडो ड्राइव बोला जाता था, याद रखिएगा। और अस्त्र शस्त्र चलाने की शिक्षा देने वाले अध्यापक को होलो मैचोच बोला जाता था। और पूर्व एथेंस काल में कीचड़ स्थान स्नान यानी कि मड बाथ काफ़ी प्रचलित था। और एथेंस में गरीब लोगों की व्यायाम करने के स्थान को लाइसोसार्गस बोला जाता था।
क्वेश्चन नंबर पचास है, राष्ट्रीय अनुशासन योजना कब आरंभ हुई? राष्ट्रीय अनुशासन योजना कब आरंभ हुई? तो राष्ट्रीय अनुशासन योजना जो है उन्नीस सौ चौवन में, ठीक है। What are the national discipline scheme N D S की स्थापना हुआ उन्नीस सौ चौवन में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। राष्ट्रीय अनुशासन योजना और N D S national discipline scheme का आरंभ सन उन्नीस सौ चौवन में जनरल जे के भोसले के द्वारा शुरू की गई, जो उस समय केंद्र में पुनर्वास उपमंत्री थे। एनडीएस यानी नेशनल डिसिप्लिन स्कीम का निदेशालय 1960 में अलवर में खोला गया था। प्रशिक्षित अध्यापकों की बढ़ती मांग के अनुसार उन्नीस में मध्य प्रदेश के बरबा बरवाहा में भी निदेशालय खोला गया। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, ग्रीस का मुख्य उद्देश्य था। तो ग्रीस का मुख्य उद्देश्य क्या था दोस्तों? ग्रीस यानी यूनान में लोगों को शारीरिक शिक्षा देने का मुख्य उद्देश्य था अच्छे योद्धा तैयार करना, यानी सैनिक तैयार करना, टू पर्पज गुड वॉरियर्स, ठीक है, अच्छे योद्धा तैयार करना। यूनान में खेलों का स्वर्णयुग कहलाता था। जो लोग, ये लोग खेल प्रिय तथा दूसरे देशों से युद्ध करते थे, जिसके कारण, जिसके लिए उन्हें तंदुरुस्ती की जरूरत थी। यूनान में खेल एवं शारीरिक शिक्षा अपने उच्चतम स्तर पर थी और अच्छे सैनिक यहाँ पे तैयार होते थे। क्वेश्चन नंबर बावन है, खेल की यह परिभाषा किसने दी है कि खेल एक स्वैच्छिक तथा स्वयं के द्वारा की जाने वाली गतिविधि है? तो दोस्तों इस परिभाषा को दिया है स्टर्न ने। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, खेल को माना जाता है। तो दोस्तों खेल को क्या माना जाता है? एक काम माना जाता है कि समय व्यतीत करने की क्रिया माना जाता है, कि व्यापार माना जाता है, कि उद्देश्य रहित क्रिया। दोस्तों ये एक उद्देश्य रहित क्रिया, एक्टिविटी विदाउट पर्पज माना जाता है। यानी प्रकृति में खेल जो है सार्वभौम है, यानी कि सभी जगह है, सभी बालक खेलते हैं, उनका खेलना जाति, नस्ल, रंग, रूप, राष्ट्रीयता आदि से परे है। यह रचनात्मक, आत्मकेंद्रित, आनंददायक, जन्मजात, स्वतंत्र, स्फूर्तिदायक तथा निरुद्देश्य होती है। याद रखिएगा, इसमें से कोई भी पॉइंट आएगा तो वही राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवन है, क्रीड़ा से कई कार्य होते हैं। स्पोर्ट्स परफॉर्म्स सेवरल फंक्शंस, तो कई कार्य होते हैं स्पोर्ट्स से। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? कौशलों का पूर्व अभ्यास होता है स्पोर्ट्स से, स्वास्थ्यवर्धक कार्य होता है, ब्लड सर्कुलेशन आदि चीज़ें बढ़ती हैं, एंड चिंता में कमी होती है, स्ट्रेस कम होता है। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे लाभ मिलता है क्रीड़ा से।
ठीक है, यानी कि क्रीड़ा एक कई प्रकार के कार्य हो सकते हैं जिनमें हम अपनी आंतरिक अतिरिक्त ऊर्जा का उपयोग करते हैं। जो भी हमारे अंदर अतिरिक्त ऊर्जा है, इसमें हमें अपनी कौशलों के पूर्व अभ्यास का अवसर मिलता है या स्वास्थ्यवर्धक कार्य, और इससे हमें अपनी चिंताओं को कम करने की सहायता मिलती है। क्वेश्चन नंबर पचपन है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय एकीकरण में खेल क्रीड़ा द्वारा पहुंचने वाले लाभ क्या है। What are the benefits of sports in national and international integration. तो दोस्तों, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय एकीकरण में खेल क्रीड़ा द्वारा पहुंचने वाला लाभ क्या है? तो इसका लाभ है कि उपयुक्त मूल्यों को पैदा करना एक दूसरे की संस्कृति के बीच, जाति धर्म के अवरोधकों को हटाना, जो एक दूसरे के प्रति जाति धर्म का अवरोध है उसको हटा करके भाईचारा फैलाना, संस्कृत पाठ को भरना, यहाँ पे संस्कृत नहीं होगा सांस्कृतिक पाठ होगा, ठीक है। ये उपरोक्त सभी चीज़ें लाभ होता है। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक खेल क्रीड़ा होता है तो दोनों को एक दूसरे से मिलने का अवसर मिलता है, संस्कृति जाति धर्म जानने का एकीकरण भावना उत्पन्न होती है। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, अभिकथन से रिलेटेड है कि अभिकथन ये है कि भारतीय खेल प्राधिकरण देश में खेलों को बढ़ावा देने वाला मुख्य कार्यालय है। बात सही है। आर है भारतीय खेल प्राधिकरण का प्राथमिक कार्य उन्नीस सौ बयासी के एशियाई खेलों के दौरान बने विभिन्न अवसंरचनाओं के रखरखाव उपयोग है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा कि ए और आर दोनों ठीक है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर संतावन है कि खेल शरीर रचना के संरक्षण, समृद्धि एवं विकास के लिए बहुत आवश्यक है। इस बात को किसने कहा है? तो इस बात को कहा है मैकडूगल ने। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर होगा। इस बात को कहा है मैकडूगल ने। क्वेश्चन नंबर अंठावन है कि खेल की विशेषता है। तो खेल की विशेषता क्या है दोस्तों? खेल एक स्वतंत्रता देता है, स्वाभाविकता है, अपने आप है, जन्मजात है, आनंद मिलता है। तो उपरोक्त सभी आपके राइट आंसर हो जाएंगे।
क्वेश्चन नंबर उनसठ है कि खेल आनंददायक, सहज, सृजनात्मक गतिविधि है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन है रॉस का। क्वेश्चन नंबर साठ है, खेल बच्चों को बनाता है, गेम्स मेक चिल्ड्रेन। तो खेल बच्चों को कैसा बनाता है दोस्तों? तो वह बच्चों को स्वास्थ्यपूर्ण बनाता है, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, मांसपेशियां मजबूत होती हैं और सृजनात्मकता बनाता है, कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र बनाता है। तो यहाँ पे उपरोक्त सभी आपका all of the above right answer हो जाएगा। यानी कि जैसा कि स्टर्न का मानना है कि इस तथ्य के बावजूद कि यह उद्देश्यहीन गतिविधि समझी जाती है, विकासात्मक प्रक्रिया में उसके मूल्य को दुर्बल नहीं मनाया जा सकता। यह बच्चे को स्वास्थ्यपूर्ण बनाता है, बच्चे को सृजनात्मक बनाता है और कुछ भी करने के लिए स्वतंत्र बनाता है। क्वेश्चन नंबर इकसठ है, प्रकृति के पास बच्चों को विकसित करने का निम्नांकित की तुलना में कोई बेहतर तरीका नहीं है। तो कौन सा ऐसा चीज़ है जो प्रकृति के पास बच्चों को विकसित करने की सबसे बेस्ट तरीका है? तो वो होता है आपका खेल यानी स्पोर्ट्स। क्वेश्चन नंबर बासठ है कि भारत में शारीरिक शिक्षा में अध्यापकों का प्रशिक्षण कब से शुरू हुआ? जैसा कि आप जानते हैं भारत में शारीरिक शिक्षा का प्रथम महाविद्यालय कौन है? तो वह है उन्नीस सौ बीस Y M C A college of physical education. तो सबसे पहले अध्यापकों का प्रशिक्षण कब शुरू हुआ? तो उन्नीस सौ बीस में शुरू हुआ। कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ बीस में शुरू हुआ, ठीक है, जिसके अंतर्गत शारीरिक शिक्षा के अध्यापकों का प्रशिक्षण देने का कार्य प्रारंभ हुआ। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, All India Council of Sports कब बनी थी? When was the All India Council of Sports formed? तो दोस्तों All India Council of Sports की जो स्थापना हुआ था उन्नीस सौ चौवन में हुआ था। सरकार को खेलों व स्पोर्ट्स की उन्नति के लिए सुझाव देने तथा राज्यों में स्पोर्ट्स काउंसिल का संगठन करने के उद्देश्य से इस परिषद की स्थापना की गई थी। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, Lakshmibai college of physical education Gwalior में तीन वर्ष का बैचलर कोर्स तथा दो वर्ष का मास्टर्स कोर्स कब चालू किए गए? तो दोस्तों जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ कि तीन वर्ष का जो बैचलर्स कोर्स है उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू किया गया बीपीई, और दो वर्ष का मास्टर्स कोर्स बीपी एमपीएड जो है उन्नीस सौ तिरसठ में शुरू किया गया, और दो वर्ष का जो एमफिल कोर्स है वह उन्नीस सौ अस्सी में शुरू किया गया। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा आपका दो वर्ष का, तीन वर्ष का बैचलर्स कोर्स आपका हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन एंड दो वर्ष का मास्टर्स कोर्स एमपीएड जो है उन्नीस सौ तिरसठ। तो एक और चार यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। एक और चार किसमें दिख रहा है? ऑप्शन नंबर वन ए में, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर होगा।
क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि वंशानुगत अभियांत्रिकी का किसमें उपयोग किया जाएगा? तो वंशानुगत अभियांत्रिकी का किसमें उपयोग किया जाएगा? तो दोस्तों इसका उपयोग जो है पैंसठ का राइट आंसर हो जाएगा सफल होने के लिए जीन्स का पता लगाने के लिए। तो वंशानुगत का डायरेक्ट संबंध जीन्स से है, जैसे कि हमारे कोशिका में केंद्रक होता है न्यूक्लियस, उसमें माइक्रोसोम यानी कि गुणसूत्र पाए जाते हैं और जो गुणसूत्रों में जीन्स पाए जाते हैं, जीन्स जो होते हैं अनुवांशिकता का वाहक होता है, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अनुवांशिक लक्षणों को पहुंचाता है। तो यह सफल होने के लिए जीन्स का पता लगाने में मदद करता है। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, तंदुरुस्ती आंदोलन किस दिशा में किए गए प्रयासों के अवलंब प्रदान करता है? तो दोस्तों यह जो है स्वास्थ्य संवर्धन एवं रोग निवारण के लिए अवलंब प्रदान करता है, यानी तंदुरुस्ती यानी वेलनेस आंदोलन, स्वास्थ्य यानी फिटनेस आंदोलन, स्वास्थ्य संवर्धन एवं रोग निवारण दिशा की दिशा में किए गए प्रयासों को अवलंब प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, शारीरिक शिक्षा का केंद्रीय विषय क्या है? What is the central theme of physical education? तो दोस्तों शारीरिक शिक्षा का केंद्रीय विषय है गतिशील मानव। कैसा मानव? ह्यूमन इन मोशन, यानी गतिशील, हमेशा एक्टिव रहे, ऐसा मानव है शारीरिक शिक्षा के केंद्रीय विषय। यानी शारीरिक शिक्षा के केंद्रीय विषय गतिशील मानव, मैन इन मोशन, आज सुनने आज इसने स्वयं को अलग ढंग से परिभाषित कर लिया है तथा जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में एक अहम भूमिका अदा करने में शारीरिक शिक्षा का सर्वोच्च स्थान प्राप्त है। किंतु नई नई खेल तकनीकों के विकसित होने से वह इनसे बेहतर परिणाम दे रहा है। अतः हम कह सकते हैं कि शारीरिक शिक्षा में आए नए बदलाव, न्यू जो ट्रेंड्स हैं, ने इस दशा व कार्य को बदल दिया है और उनको प्रभावित किया है। तो गतिशील मानव आपका शारीरिक शिक्षा का केंद्रीय विषय है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ है कि समसामयिक शारीरिक शिक्षक के समक्ष कौन सी समस्याएं और चुनौतियां हैं? तो आजकल जो है शारीरिक शिक्षा के समक्ष कौन सी समस्याएं और चुनौतियां हैं? दोस्तों जैसा कि जानते हैं शारीरिक शिक्षा का जो स्थिति है उतना अच्छा नहीं है, उस सब में सुधार करने की ज़रूरत है। तो उन स्थितियों से शारीरिक शिक्षा शिक्षक जो है गुजर रहा है।
तो जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि शिक्षा में शारीरिक शिक्षा का स्थान जो है नाम मात्र का है, देखने में है, बस वास्तविक स्तर पर नहीं है, तो उसको एक शारीरिक शिक्षा के समझ समस्या है, चुनौती है। तो यहाँ पे ये आपका एक भी हो जाएगा। और दो है कि सभी बच्चों के लिए शारीरिक शिक्षा की आवश्यकता की तर्कसंगतता, ठीक है, इसको भी आपके शारीरिक शिक्षा के समक्ष एक चुनौती है। और तीसरा है शैक्षिक पाठ्यक्रम में शारीरिक शिक्षा का स्थान, जो शैक्षिक पाठ्यक्रम में है उसी प्रकार शारीरिक शिक्षा को भी एक स्थान दिया जाए, ये भी चुनौतियाँ झेलता है शारीरिक शिक्षा। तो वन टू और थ्री आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। और यहाँ पे जो फोर है एक शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम का प्रभावशील कार्यान्वयन, तो ये सभी चीज़ें हो जाएगा तो अपने आप वो प्रभावशील कार्यक्रम कर लेगा। ये तीन समस्याएं आपको समसामयिक यानी वर्तमान में झेल रहा है कौन, शारीरिक शिक्षक। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, भारतीय विश्वविद्यालय संघ आई ए ए आई यू का मूलभूत कार्य क्या है? तो इसका मूलभूत कार्य है अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताओं का नियोजन, अंतर विश्वविद्यालय अंतर विश्वविद्यालय प्रतियोगिताओं का नियोजन, यानी कि एक विश्वविद्यालय से दूसरे विश्वविद्यालय के बीच जो प्रतियोगिता होती है उन सब का नियोजन करता है भारतीय विश्वविद्यालय संघ, यानी एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटी का मूल कार्य है अंतर विश्वविद्यालय यानी एक विश्वविद्यालय से दूसरे विश्वविद्यालय के बीच प्रतियोगिता का नियोजन तथा गतिविधियों को बढ़ावा देने के लिए किया गया था। तेईस मार्च उन्नीस सौ पच्चीस को इंटर यूनिवर्सिटी बोर्ड की स्थापना किया गया था, याद रखिएगा। एंड उन्नीस सौ तिहत्तर में भारतीय विश्वविद्यालय संघ ए आई यू इसको नाम दिया गया। क्वेश्चन नंबर सत्तर है दोस्तों, लास्ट स्टेज पे है हम लोग, तो धैर्य बना के देखिए कि the society for national institute of physical education and sports यानी कि सनिपेश किस वर्ष स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया में सम्मिलित हुआ? तो दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यह उन्नीस सौ सत्तासी में साई में सम्मिलित हुआ सनिपेश। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर है कि भारत सरकार द्वारा national plan of physical education किस वर्ष प्रकाशित हुई? तो ये प्रकाशित हुआ उन्नीस सौ छप्पन में। कब प्रकाशित हुआ? उन्नीस सौ छप्पन में।
क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, भारत में सबसे पहले शारीरिक शिक्षा का स्नातकोत्तर कोर्स किस वर्ष में शुरू हुआ? तो यह क्वेश्चन आप कई दो तीन बार इस सेशन में रिपीट हो चुका दोस्तों। भारत में सबसे पहले शारीरिक शिक्षा का स्नातकोत्तर कोर्स कब शुरू हुआ? तो Laxmibai college of physical education के द्वारा उन्नीस सौ तिरसठ में शुरू हुआ। M P Ed PG masters course उन्नीस सौ तिरसठ में और उन्नीस सौ संतानवे में तीन वर्ष का बैचलर कोर्स बीपीई शुरू हुआ। उन्नीस सौ अस्सी में एमफिल शुरू हुआ। एमफिल शुरू करने वाले प्रथम महाविद्यालय बना Laxmibai college of physical education. दोस्तों ये था शारीरिक शिक्षा के इतिहास से संबंधित दो video, part one part two marathon class में आपने सभी चीज़ों को जो मोस्ट मोस्ट चीज़ें हो सकती थी आपने देखा। तो ये दो वीडियो के बाद जितने भी अभी सिलेबस में बचा हुआ है सभी चीज़ों को मैं इसी तरह लाऊंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।